हवे बात करिये हिमाचल प्रदेश नी तो भारे वर्साद ना कारणे हिमाचल प्रदेश मा परिस्थिती वधु गंपीर बनी छे शिमला कुलू अने मंडी जिल्ला ना उपर वासमा वादर फाटता ताराजी ना द्रश्यों सर जाया हता आज जिल्लाओ मा पूर अने भूस्खलाना कारणे लगबग छत्रीस चिटला लोको ला पता छे प्रदेश नी राजदानी शिमला जिल्ला ना रामपूर उप मंडड़ ना जापडी विस्तार मा हाइडरो प्रोजेक्ट नजी कत मोडी रातरे वादर फाटता पूर आवियो हतु साथे ज मंड़ी जिल्ला नी चोहर गाटी मा पूर्णा कारणे आवेल भारे पाणी थी बचवा लोको ये जंगल तरफ प्रयाण करी हतु जे मां त्रोण लोको ला पता छे मंडिलना थलतू खोड मां मदराते वादर फाटता तारा जी सरजाई हती अहीं मकान तूटी पड़वानी घटना पन सामय आवी हती अने रोड कनेक्टिविटी पन ठप थाई गई छे राहात अने बचाव कार्या माटे SDRF अने अन्य टीमों घटना स्थडे रवाना थाई छे मंडी जिल्ला प्रिशास अने बचाव माटे एरफोर्स ने लट करी दी दी छे ज्यारे पन मददनी जरूर पड़शे त्यारे सेवा ओ मंगावा माँ आवशे साथे जेंडी आरेफ ने पन मदद माटे स्टेंडबाई राखवा माँ आवी छे कुलू जिल्लाना मलाना नदीमा वादल फाटवाने कारणे मलाना एक अनाय मलाना बै पावर प्रुजक्ट ने पन भारे नुक्षान पहुंचिऊ छे भारे वर्सात बात पार्वती नदीनू जड़ स्तरपन सत अतफ़दी रहुचे लगभग सभी जिलों में व्यापक मौनसुन के वर्शा हुई है सबसे पहले अगर हम बात करें तो श्रीखंड की पहाड़ियों में ये जो बीती रात बादल फटने की घटना आई है ये लगभग भीमडवार के पास एक स्थल आता है श्रीखंड यात्रा के एक पढ़ाव आता है भीमडवार के पास से पारवती नदी में अचानक से ये जो जलस्तर बढ़ने के बाद लगभग दो तरफ को ये पानी जो है वहाँ पर विभगत हुआ है जिस मैंसे की एक तरफ कुलू जिले में वो पानी भारी भर कम संख्या में गया है दूसरी और शिमला जिले की तरफ भी वही रामपूर के क्षेतर की तरफ भी वही पानी जो है विभगत हो कया है जिसके चलते रामपूर के समेब जो जाकड के समेब जिसक शेतर की बात की जा रही है समेज नदी के पास वहाँ पर सबसे दुखत ख़बर आ रही है कि वहाँ पर 36 लोग जो हैं लापता है एक ही गाउं के समेज खड में ये जो बादल फटने की घटना थी उसकी बात पता आए जा रही है जिसके लिए उपायुक शिमला और स्पी शिमला संजीव गादी और अनुपम कशब वहाँ पर रवाना हो चुके है स्टी आविफ की टीम है वहाँ पर पहुंच चुकी है दरजनों मकान वहाँ पर बह गए हैं गाडियां बह गए हैं और व्यापक नुकसान इन दोनों ही घटनाओं में हुआ है